कि मैं भारत को भारतीयता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा थे हीए दो पिद्ध से मुझसी नियब कैसे नियों कहता है निया है कि जब भी खाला खाए तो खाने को इतना चबाएं कि जितने आमके दाव हैं, वाने धीरे धीरे चबा चबा कर खाना खाता हैं। जल्दी कभी भी खाना खाता है। अब जितने हादरे दात उतनी बार चमाएं इसका मतलब सीधासा ही है कि रोटी का एक पुड़ा मुझे रखा तो कम से कम 32 बार चमाएं क्योंकि 32 बार अब आप धीरे-धीरे चमा-चमा कर खाना कहींगे तो पैड़ा क्या होगा मुझे लार खूब अच्छे से खाने का मिलेगा और यह मुझे लार अंदर जाका प्वेट भी आपको शान्त करेगी तो खूब अच्छे से खाने की मिलकर जाएगी तो खाना सबसे जन्दी बचेगा इसी लिए कभी भी जन्दी जन्दी फुर्णा का धीरे-धीरे भारा वालंग से चबा-चबा कर खाना खाने यह इसके आगे का कूसरा है कि कभी भी खाना जमीन पर बैठ कर खाने कर खड़े ख़ाना कि खड़े खाने ही जमीन पर बैठ की खाना भारा में तो पूरसी तो खाना नहीं है यह बिल्कुल शास्तर ना बर्जित है, जमीन के बैटने का कारण मैं बता चुपा हूँ, कि जब आप जमीन के बैटने होते हैं, तो गुरुथ केंगर नाभी को है, नाभी पुटी तरह से उसके प्रभाव में हैं, उसको हम अगरेशी में कहते हैं, नाभी चार्ज है, गुर इसलिए बैट के खाना का, खड़े बड़े को कभी ना, कुरसी पे भी बैट के ना खाएं, जमी को बैट के खाएं, तो आप बहुत लोगों मुझे ये कहते हैं, इसलिए गाईगिन के बुल लेगी आएं, तो मैं उनको कहता हूँ, मैं इच्छो वापस, कुछ काम का तो है आप अगर हिसाब लगा हूँए, चेंडरी जैसे श्रहर में, एक स्क्वेर फिट जमीन यहां कितने की हिसां पर देएं, साजाजाएं, मान ओ आड़े दा, एक स्क्वेर फिट, डाइम टेपली कितने स्क्वेर फिट का हैं, दस भाइ जस का मालने हैं, या दस भाइ आठ का, जस भाइ जस का, तो सौ इसक्वेर फिट, अब सौ इसक्वेर फिट जमीन आपने कोगट में दे रखी है, टाइम टेफूरों, जो आठ दजार कुपर स्क्वेर फिट के भाउती हैं, जिसका कोई उप्योग नहीं हाता, और उप्योग तो होई नहीं कहा, जगया और घे तक सफाई करने को भी तकी पाते हैं, तो आप में तो कहा कि हम तो गर्दी शान पढ़ाने के लिए लाई है, तो उस से शान पढ़ने के लिए जिन्दी की खराब होगा, और वैसे भी साहुकार पेट में, घर जोटे हैं, तो छोटे तरों में खुड़ा इस्थान रहे, तो भारती अवास्ती, जो है न भारती अवास्ती, उसमें बहुत स्मुष कहा गया, घर में इस्थान जितना खुला होगा, आपका दिर और दिमार को रुक लोग है गुजराद के लोग है इसी चिक्रेव जो छोटे-छोटे घ्रोग रहते हैं तो संगुची दिमाद है और इनी के गाओं राजस्तान पर गुजराद में इतने बड़े-बड़े धरवाई हैं एक एक घर जो है न एक एक भीगे में तो वही ज़र्वे रहते हैं तो ख आप तो यह जो जाती है कच्रा खरीट है तो यह जो है कि घर में रखे रखें वीस पच्छी सजार गेरा तो बहुत आगे दिगी के लिए तो उसको ध्राव नेखिए तो यहां तो बेच दिखें नहीं तो दूसरा उपाद बताता कि इस लाइनिंग में को इस पैर काट ने तो साग्री जी जैसे बैठी है ऐसे यह पढ़ रहा है कि आप जमी तो बैठ जाईए खाली उसको रख लिए खालता लिए अगर उसका सभव्योग करता है तो यह तरीका है नहीं तो मेरी तो आपको बिंती है काटना कि जिनके धर्में राइगे के तुल नहीं आया कभी मत अगर नहीं आया है आप बहुत भागे शादी है आगे भी मत लाइए एक तो जगे मत रही है उसको अब आप में कुर्सी को बैट के खाना खाए और अपना पेट कराब पर शबीर कराब कर जमीन पर बैट कर खाना खाना सबसे अच्छा है भारत में हजारों साल से यहीं पर बुस्का रही और मैं आपको यह बात कहना चाहता हूं कि जब तक भारत वासी जमीन पर ग्रेट कर खाते लिए किसी का पेट कभी भी बाहर नहीं आगी हमारे दाला दानीबों के एक्छले दाला दानीबों के जैसे हमने जमीन छोड़े और मेज कुर्सी पे गई पेट बाह अजuppरा शchenी जमीन झाला दानीबों काई बाहर जो पाला झाला इसल फाया ःता जहीं कर रहरे दोड़दी और में कथ को शवड़ और ज REALLY से उतार दो w देने भी हूदूब काजा हमें जम कर दो हूदू हरो चाहिता पनीड़ूर can पिका आप शने एद्सक्श कानीश diffic Glenn बाह